दोस्तो आज की वीडियो वाकई में काफी ज़्यादा तगड़ी होने वाली है सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज की मंडे नैटरों के बारे में तो दोस्तो आज की मंडे नैटरों वाकई में काफी धासू थी और सबसे बड़ी बात आज की मंडे नैटरों की स्टार्टिं लग गए लेकिन फिर भी दोस्तो चैट गेबल की टीम इन भूतिया टीमों को बराबर की टक्कर दे रही थी तो क्या फाइदा ऐसी भूतिया टीम का जो एक नॉर्मल सी टीम को क्लीन तरीके से नहीं हरा पाई एंड में जाकर अंकल हाउडी को दखर अंदाजी करके वाइट स दोस्तो जयसके आप देख सकते हैं ब्रोन ब्रेकर जाइट में चोटा है मतलब जे उसो के सामने भी ब्रॉन ब्रेकर हलका लग रहा है ये क्या ब्रोक लेसना और गोलबर्ग की बराबरी करेगा इसके लावा दोस्तों आज की मंडे नैट रो में डू मेकेंटायर वर्सिस सीम पंक के बीच में बेड ब्रेड पेपर व्यू के लिए एक हैली नसेल मैच सेट हो गया है यही नहीं दोस्तों बेड ब्रेड पेपर व्यू के लिए डेमे प्रीष्ट वर्सिल पिन बेलर का मैच भी सेट हो गया है और लिब मोर्गन वर्सिल रिया रिपली का मैच भी सेट हो गया है जो कि Women's World Championship के लिए होने वाला है इसके लावा दोस्तों सबसे बड़ी बात आज की Monday Night Raw में गुन्थर ने ब्रेट हार्ट को चिडाते हुए ये कह दिया कि गुन्थर WWE के बाहू बली The Powerhouse गोलबर्ग के फैन है दोस्तों मैं आपको बदा देता हूँ कि ब्रेट हार्ट गोलबर्ग से काफ़ी ज़्यादा चिडाते हैं क्योंकि गोलबर्ग ने 1999 में WCW के अंदर एक मैच के दोरान ब्रेट हार्ट को एक ऐसी जोरदार किक मारी जिसकी वज़े से ब्रेट हार्ट का करियर खतन हो गया तब से ब्रेट हार्ट गोलबर्ग से चिड़ते हैं हालनकि गोलबर्ग ने कई बार ब्रेट हार्ट से माफ़ी भी मांगी है लेकिन फिर भी इन दोनों के बीच में कुछ बात नहीं बनी तो दोस्तो आज की मंडे नेटरो तो वाकई में काफी तगड़ी थी इसके लावा दोस्तो कल की वीडियो में The Final Boss कमेंट करते हैं कि आज उनका बर्थडे है और उनका नाम अयान है तो क्या आज रेंडी ओडन के उपर एक वीडियो आ सकती है तो सबसे पहले तो आयान भाई को जनम दिन के हारदिक सुपकामनाई इसके लावा दोस्तों अगर हम बात करें रेंडी ओडन की तो अभी रेंडी ओडन को WWE इतना तगड़ा पुस नहीं दे रही जैसे ही WWE रेंडी ओडन को तगड़ा पुस देगी तो रेंडी ओडन के उपर भी वीडियो आने लग जाएगी इसके लावा दोस्तों आने वाले स्मैकडाउन काफी तगड़ा होने वाला है क्योंकि आने वाले स्मैकडाउन USA Network का पहला SmackDown होने वाला है तो WWE ने SmackDown को तगड़ा बनाने के लिए Cody Rhodes vs Solo Sequoah के बीच में Undisputed Universal Championship को लेकर एक Steel Cage Match Set कर दिया है और दोस्तों काफी ज़्यादा रूमर्ड है कि आने वाले SmackDown में हमें Roman Reigns, Paul Hammond, Jimmy Uso और दा रोक में से किसी एक का रिटन तो जबूद देखने को मिलेगा Roman Reigns के रिटन के चांसिस तो काफी ज़्यादा है और अगर Brock Lesnar का रिटन भी हो जाए तो फिर तो तहल का मत जाएगा लेकिन फिर भी दोस्तों आपको क्या रखता है वो आप हमें कमेंट के थूप बता सकते हैं तो दोस्तों ये थी हमारी आईसकी वीडियो अगर अच्छे लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जबू कर देना फिर मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में